नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पौधे पर फल नहीं लग रहे हैं, फूल नहीं आ रहे हैं, या तो फिर फूल आ रहे हैं, कलियाँ झड़ जा रही हैं, या फिर आपके पौधे में ये समस्या है कि पीले होके पत्तियाँ जो है गिर जा रही हैं, या तो फिर आपका पौधा ही मर जा रहा है, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा fertilizer लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही आसानी से आप बना लेंगे। और ये पूरी तरह से देसी जुगाड़ू जो होता है fertilizer, उस तरह का organic fertilizer है। और आप देख सकते हैं मेरे फ्लावर्स, मैं आपको ये fertilizer बनाने से पहले आपको अपने गार्डन का अपडेट दिखा रही हूँ कि कितने सारे फ्लावर, सुंदर सुंदर फ्लावर मेरे गार्डन में खिले हुए हैं और ये कितने सुंदर लग रहे हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका गार्डन भी इसी तरह से फूलों से भरा रहे और पत्तियां हमेशा लश ग्रीन बनी रहे, तो इसके लिए आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ आपके लिए, देखिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं सोनम आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Sonam's gardening passion पर। अब देखिए, ये मेरे हाथ में जो आप ये पत्तियां देख रहे हैं, इसी से आज मैं बनाने वाली हूँ एक ऑर्गेनिक खाद जो कि बहुत ही अच्छा काम करेगा आपके प्लांट पर। और साथ ही साथ इसमें मैं एक और चीज़ मिलाऊंगी जिससे कि वो पेस्टिसाइड का भी काम करने लगेगा। तो ये पत्तियां और कुछ नहीं है, आप तो इसे देखकर पहचान ही गए होंगे कि ये किस चीज़ की पत्तियां हैं। ये है moringa, moringa यानी कि Sahjan की पत्तियां, या फिर हम इसे ड्रम स्टिक्स भी इंग्लिश में कहते हैं, उसकी ये पत्तियां हैं। ये पत्तियों में बहुत ही मात्रा में, प्रचुर मात्रा में बहुत सारे जो है माइक्रो न्यूट्रिशन और मैक्रो न्यूट्रिशन पाए जाते हैं, जिससे कि हमारा प्लांट जो है बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। इससे मैं दो तरह के fertilizer आपको बना कर दिखाऊंगी कि इसे आप दो तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं। एक स्प्रे बॉटल में भरकर भी इसका यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इसे डायरेक्ट ज़मीन पर या फिर गमले में भी की मिट्टी में भी आप इसे डाल सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। आपको क्या करना है, इन पत्तियों को, सिर्फ इन पत्तियों को लेना है और इसे अच्छी तरह से निकाल लेना है। खाली डंडियों को आप यूज़ मत करिए, डंडियों का क्या यूज़ होगा वो भी मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इन पत्तियों को आप इस तरह से जैसे मैं निकाल रही हूँ आपको निकाल लेना है। और सचमुच दोस्तों, आप यकीन नहीं मानेंगे कि ये बहुत ही पुराना नुस्खा है और ये प्लांट पर बहुत ही कारगर सिद्ध होता है। अब इन डंडियों को भी आपको फेंकना नहीं है, इन डंडियों को भी हम क्या करेंगे, एक प्लास्टिक की बोतल में यूं ही डालकर और पानी डालकर रख देंगे और 10 से 15 दिन के बाद हम इसका पानी यूज कर पाएंगे। अब पत्तियों को कैसे यूज करना है वो देखिए। ये देखिए, हम अच्छी तरह से सारी पत्तियां निकाल लेंगे। हमने पत्तियां निकाल ली है, डंडियां अलग कर रही है। अब इन पत्तियों को हम क्या करेंगे, एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसको ग्राइंड करेंगे, बारीक ग्राइंड करेंगे और पानी भी हम इसमें डालेंगे। साथ ही साथ इन पत्तियों के साथ हम एक और पत्ती मिलाएंगे, वो है नीम की पत्ती।
आप सभी जानते हैं कि नीम की पत्ती जो है कितनी फ़ायदेमंद होती है। अगर आपके पौधों पर पेस्ट पेस्ट अटैक हुआ है, कीड़े मकोड़े, फंगस लग रहे हैं तो हम नीम ऑयल का प्रयोग करते हैं। लेकिन अगर आपको ये नीम की पत्तियाँ मिल जाती हैं तो इसकी कुछ पत्तियाँ आप इस moringa यानी कि ड्रम स्टिक की पत्तियों के साथ डालकर पीस लें, इसका पेस्ट बना लें और इसका ही उपयोग हम करेंगे। ये देखिए हम मैंने इससे क्या किया है, पेस्ट बना लिया है। और आपको छानने के लिए या तो सूती का कपड़ा ले लीजिए या फिर इस तरह का अगर आपके पास कुछ हो छानने के लिए मोटे मोटे छेद वाला तो आप ले लीजिए, क्योंकि थोड़ी सी इसको छानने में मुश्किल होती है। तो आप इसे अच्छी तरह से उंगली उंगली से छान चलाकर इसे अच्छी तरह से छान ले। ये देखिए मैंने छान कर एक ग्लास में ले लिया है और ये जितना भी पतला पतला था वो निकल गया है और जो इसमें पत्तियां थी मोटी वाली वो मैंने एक साइड में निकाल लिया। अब मैं इन दोनों का यूज़ करना आपको बताऊंगी। आपको दो वाटर बॉटल ले लेना है और इसी में इसको भर देना है। इसमें दोस्तों आप यकीन नहीं मानेंगे कि आप जो केले के छिलके प्लांट में डालते हैं उससे कई गुना ज़्यादा पोटेशियम इसमें मिलेगा। साथ ही साथ प्रोटीन, जो अंडे में आप प्रोटीन पाते हैं वो अंडे से भी कई गुना ज़्यादा इसमें प्रोटीन मिलता है। यहाँ तक कि ये अगर हम इसका जूस पीते हैं तो हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल होता है। ये देखिए मैंने इन दोनों बॉटलों में भर लिया है अलग अलग करके। जो थोड़ा सा मोटा पार्ट था, कोर्स पार्ट, उसमें मैंने पानी मिला दिया है और आपको इस तरह से बॉटल में भर के प्रिजर्व कर लेना है। जब आप इसे रख लेंगे, अब आपको मैं बताती हूँ कि इसे यूज़ कैसे करना है, क्योंकि यूज़ हम गलत तरीके से करेंगे तो भी हमारे पौधों पर प्रभाव पड़ता है। तो इस तरह से हम नापने वाला ले लेंगे और ये देख रहे हैं मेरे हाथ में जो है ये टेन एम एल एम एल का है, तो आपको टेन एम एल एक बार और फाइव एम एल यानी कि पूरा एक लीटर पानी में पंद्रह एम एल डालना है। और याद रखिए जब आप स्प्रे कर रहे हैं तब आपको इसे अच्छी तरह से छानना है, नहीं तो आपके स्प्रे बॉटल में ये फंसेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है टेन एम एल, जो कि मैं एक लीटर लीटर पानी में मिला रही हूँ और साथ ही साथ फिर से मैं फाइव एम एल लूंगी, जो कि टोटल हो जाएगा फिफ्टीन एम एल एक लीटर पानी के लिए। अब हम क्या करेंगे, इसे हम अपने पौधे पर अच्छी तरह से स्प्रे कर देंगे। जब आप अपने पौधे पर इसे अच्छी तरह से स्प्रे करेंगे तो आप यकीन नहीं मानेंगे, आपकी पत्तियां लश ग्रीन, साथ ही साथ मिट्टी की उर्वरकता को ये बढ़ाता है और साथ ही साथ ये आपके प्लांट में इतने फ्लावर और फ्रूट पैदा करेगा कि आपको यकीन नहीं होगा। जो मोटा वाला कोर्स जो हमने पीसा है उसका जो बचा हुआ है उसको आप डायरेक्ट पानी में मिलाकर उसे 20 से 25 एम एल लीजिए, डायरेक्ट पानी में मिलाकर आप उसे अपने प्लांट की जड़ों में डाल सकते हैं, मिट्टी में डाल सकते हैं। ये देखिए मैं आपको अप, आपको सामने में आपको जो है अपने प्लांट पर डालकर दिखा दे रही हूँ कि किस तरह से आपको इसका छिड़काव करना है। अगर आप इस तरह से करते हैं तो आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी। बहुत
दोस्तों अब हम दो सेकंड बात कर लेते हैं इसमें कौन कौन से तत्व मिलते हैं। तो इस जो पत्ते हैं इसकी खाद में आपको बहुत ही अच्छा अच्छी मात्रा में आयरन, मैग्नीशियम, प्रोटीन, कैल्शियम, सारे जो माइक्रो न्यूट्रिशन और मैक्रो न्यूट्रिशन होते हैं वो सारे मिल जाएंगे। साथ ही साथ इसमें पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में मिलेगा। ये आपके पौधों में बहुत सारे फूल खिलाने के साथ साथ आपके पूरे जो पौधे का हेल्थ है उसको बहुत ही अच्छा बनाकर रखेगा। तो इस जो मैंने बनाया है fertilizer, इसका उपयोग आप जरूर करें, एक बार करके देखें। और अगर आपने पहले इसका उपयोग किया है तो मेरे वीडियो को देखने के बाद कमेंट जरूर करें ताकि मुझे पता चले कि आप इस जो है fertilizer का उपयोग कर चुके हैं। और वीडियो में दोस्तों एंड तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।